गुड मॉनिंग दियर स्टूडेंट्स आज वीडियो के इस भाग में हम बात करेंगे गलेशिल प्रोसेस के बारे में देखे गलेशिल प्रोसेस की अधि बात करी जाए तो उच अकसांसों में और या फिर उच परवती अक्षेत्रों में जो बरफ पाई जाती है जब वो बर ग्रेविटी के प्रभाव में यानि ग्रुतु आकरसन के प्रभाव में आकर गती सील हो जाती है और अपनी गती सीलता के दोरान वो उपरी भाग से निचले भाग की तरफ अगरसर हो जाती है उसकी गती जो है वो सुरू हो जाती है तो ऐसी गती सील बरफ को हम गलेशियर क नाम देते हैं और जब ये बरफ धरातल के उपर गतिसील होती है तो कई सारे काम जो है वो इसके द्वारा किये जाते हैं जिसमें से हम बात करें कि जब ये एक अक्सेत्र के उपर से गुजरती है तो वो चटाने विरोध करती हैं और उसका विरोध यानि वो रेजिस्ट करती है और उसके resistance के प्रिणाम सवरूप जो glacier है जो glacier में ice है उसकी जो force है वो force वहां पर policing भी कर सकती है वो उन resisting चटानों को वो जो विरोध कर रही है चटाने उस बरफ को अपने उपर से गुजरने नहीं देना चारी है वो उनको अपने साथ उखाड कर भी ले जासती है और प्रिणाम क्या होता है कि erosion हो जाता है और जब भी erosion होता है तो हम जानते हैं कि कुछ ना कुछ जो है वो किसी ना किसी एक रूप में किसी एक सतला कृती का निर्मान होता है दूसरी तरफ जो पानी है उसका प्रभाव हमें दिखाई देने लग जाता है तो ऐसे अक्षेत्र में आकर ये glacier अपने साथ लेकर आए हुए material को वहाँ पर निक्सेपित कर देता है उसको deposit कर देता है और उस deposition के प्रिणाम सवरूप वहाँ पर भी कुछ सतला कृतियों का निर्मान होता है तो यही जो अपरदन और निक्षेपन और अपरदन किस परकार से ये करता है glacier किस परकार से glacier का निर्मान होता है कौन से सतला करतियों का ये विकास करता है ये पूरा का पूरा जो system है इसको हम Glacial Process के नाम से जानते है Glacial Process की यदि बहुत साधान सब्दों में बात करी प्रित्वी के धरातल के उपर बरफ की गतिसीलता के लिए जिम्मेवार और उसका कारक जिम्मेवार कारक और उनके जो प्रिणाम होते हैं उनको हम Glacial Process का नाम देते हैं और इन Glacial Process में देखिए अधी बात करी जाए तो कुछ महतुपूर्ण जो प्रिभासाएं हैं वो यहा मूविंग आइस मास डाउन स्लोप अंडर दा इंफुलिंस ओग्रेविटी गुर्तु आकरसन के प्रभाव में जो बरफ का एक बड़ा भाग वो नीचे की स्लोप की तरफ अगरसर हो जाता है गतिसील हो जाता है ऐसे गतिसील बरफ को हम Glacier यानि की हिम नदी का नाम देते हैं फिर यदि बात करी जाए स्नो लाइन की कि स्नो लाइन ये कौन सी लाइन होती है ये वो लाइन होती है जो बेसिकली दो चीजों के मद्य एक शीमा का निर्मान करती है यानि इस लाइन से उपरी भाग में बरफ ही बरफ पाई जाएगी और इसे नीचे वाले भाग में बरफ कुछ हद तक बरफ और पानी दोनों का प्रभाव जो है वो देखने को मिलेगा यानि accumulation की यदि बात करी जाए ice की तो वो हमेशा इस line से उपर होती है और इसलिए इसको कहा जाता है कि टी जे zone between permanent and seasonal snow एक विशे सीजन में बढ़ने वाली बरफ और पूरा साल रहने वाली बरफ इन दोनों के बीच की जो सीमा रेखा होती है उस सीमा रेखा को हम snow line का नाम देते हैं ये एक उचाई भी होती है height भी होती है जो उस area को cover करती है जो सारा साल बरफ से ढखा रहता है तो उस line को जो है हम snow line के नाम से जानते है snow field की यदि बात करी जाए ये क्या होता है ये area of accumulation होता है huge amount of snow ये एक ऐसा अक्षेतर जिस अक्षेतर में बहुत ज्यादा मातरा में बरफ जो है वो जमा हो जाती है ऐसी अक्षेतर को हम snow field का नाम देते हैं अब बात आती है कि ये snow क्या होती है snow की ये बात करी जाए तो ये fluffy mass होता है loosely packed snow flex का यानि जो पानी आसमान से गिरता है वो गिरता हुआ पानी ये ठोस अवस्था में गिरता है और उसकी ठोस अवस्था में जिनको हम flex कहते हैं वो जो टुकडे गिरते हैं यदि वो बहुत नरम होते हैं slope fluffy होते हैं तो ऐसी अवस्था में उनको snow का नाम जो है वो दिया जाता है और यही बरफ के टुकडे जब बहुत ज़्यादा कठोर अवस्था में गिरते हैं तो इनको हम hailstone का नाम देते हैं लेकिन जब यह बहुत मुलायम होते हैं तो ऐसे मुलायम अवस्था में गिरने वाला जो ठोस अवस्था में गिरने वाला जो पानी है उसको हम snow का नाम देते हैं और इस snow का जो गिरना होता है वो snowfall कहलाता है granular की यदि बात करी जाए तो यह semi compacted snow होती है यानि यह जो snow जो गिर जाती है गिरने के बाद क्योंकि एक के उपर दूसरा flag लगातार जो है वो deposit हो रहा है तो प्रिणाम सवरूप उपर से भार में विर्धी हो रही है बार की विर्धी जो है वो दबाव में विर्धी करती है और प्रिणाम सवरूप जो नीचे की बरफ है वो थोड़ी सी compact हो जाती है वो थोड़ा सा जो है और ठोज सवस्ता में आना सुरू हो जाती है और ऐसी बरफ को हम granular का नाम देते हैं फिर fun या new की बात करी जाए और जब ज़्यादा pressure बढ़ने लग जाता है तो जो compaction का जो process है वो compaction का process और strengthen हो जाता है और ऐसे strengthen जो snow होती है उसको हम fun का नाम देते हैं और फिर ice की यदि बात करी जाए तो ये बहुत ही compacted जो snow होती है उसको हम जो है ice का नाम देते हैं और यही गती seal होती है इसी ice की गती जो है वो moment हमें glacier के नाम से पुकारते हैं फिर यदि बात करी जाए nourishment area nourishment की जैसे हम जानते हैं कि यह portion वाला अक्षेतर होता है portion किसका करना है glacier का या बरप का तो इसमें देखिए दि बात करी जाए तो यह solid और highly compacted snow जो होती है वो nourishment area कहलाता है और यह high altitudes होते हैं colder area होते हैं यहां इसकी विशेशता क्या होती है यहां पर बरप के पिघलने की जो दर है उसकी तुलना में बरप के जो गिरने की दर है यानि snow melting का जो rate है वो snow fall के rate से बहुत कम पाया जाता है और प्रिणाम सवरूप सारा साल बरप जो है वो इस अक्सेतर में जमा रहती है और ऐसे अक्सेतर को हम nourishment area का नाम देते हैं और यही nourishment area हमारे glacier की development जो है उसमें सहायक होता है यानि यहाँ पर gain बहुत अधिक होता है फिर wastage area की बात करी जाए तो यह वो अक्सेतर होता है यह lower latitude का या फिर lower altitude का area होता है यह वो अक्सेतर होता है जहाँ पर बरप के पिगलने की जो दर है वो बरप के गिरने की दर से अधिक पाई जाती है यानि snow जो melt हो रही है उसका जो rate है वो snowfall के rate से अधिक होता है और प्रिणाम सोरूप इस area में जो बरफ है वो सारा साल नहीं निक्षेपित पाई जाती और इसी लिए इसको wastage area कहते हैं यह snout का area होता है जहाँ पर glacier जो है वो पिगलना सुरू हो जाते हैं और फिर देखे अधि अब हम glacier की बात करें तो जैसा हमने पढ़ा था कि यह moving ice होती है और ice को हम पढ़ चुके हैं कि यह highly compacted mass होता है snow का और यह जब gravity के प्रभाव में या गुर्तव आकरसंड के प्रभाव में down slope जब इसकी moment हो जाती है तो उसको हम glacier का नाम देते हैं और प पानी समुद्र में पाया जाता है और इसके बाद जो बड़ा जो water mass है वो 2.15% जो है वो glaciers के रूप में जो है solid state में उच्छ अक्सांसों के उपर और उच जो परवती अक्षेत्र हैं वहां पर यह पाया जाता है और यह पिर्थवी के लगबग 10% भाग को जो है यह land mass cover कर करता है और फिर यदि बात करी जाए तो यह they form due to accumulation of ice above snow line जो snow line होती है उससे उपर बरफ के लगातार गिरते रहने की वज़े से इन glaciers का जो है वो निर्मान होता है और बहुत gradual transformation होती है उसके द्वारा in glacier का निर्मान होता है जैसे हमने पढ़ा कि पहले तो जो है वो snow जो है वो गिरती है यह snow जो है यह snow गिरती है snow जो है वो granular snow में convert हो जाती यानि एक यहाँ पर snow गिरी इसके उपर फिर उपर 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 और यह जो भार की विर्दी है वो दाब में विर्दी करती है और उस दाब में विर्दी के प्रिणाम सवरूप जो है इस अक्से जाता है क्योंकि यहां पर नीचे अक्सेत्र में अधिक दाब होने दबाव होने की वज़े से यह अधिक सॉलिड हो जाती है ठोस हो जाती है और इसको हम granular कहते है ग्रेनूलर जो है वो बाद में convert हो जाता है fun में यानि और उपर से बरफ जो है वो गिरती रहे और दाब बढ़ता रहेगा तो फिर ये और ज्यादा compaction होता है इसमें और इसका ठोस जो है और ठोस अवस्था में कठोर अवस्था में आ जाती है fun कहलाती है और fun जो है वो finally convert हो जाती है glacial ice में और ये जो glacial ice है यही glacial ice जो है यह जो ice develop होती है यही जो है वो gravity के प्रभाव में आकर down slope जो है move करती है और ऐसी गतिसिल बरफ को हम नाम देते हैं glacier या फिर हिम नदी का और glacier के देखिए यदि classification की बात करी जाए कितने भागों में इसको बाटा जा सकता है तो मुख्य तोर पर इसमें देखिए यदि हम बात करें तो इसको हम दो भागों में जो है वो divide कर सकते हैं पहले एक continental glacier ये वो glacier होते हैं जो किसी भी एक महाद्वीब के अधिकान्स भाग यदि बरफ से ढका हुआ होता है तो उसको हम continental glacier कहते हैं जैसे अंटार्टिका के संदर में यदि हम बात करें तो maximum area जो है अंटार्टिका का वो snow cover है तो वहाँ पर जो glacier है वो continental glacier है और इन के अलावा यानि उच अक्सांसों के अलावा उचे परवतिये जो अक्सेत्र होते हैं वहाँ पर भी जो है ये बरफ पाई जाती है और ये बरफ गतिसील होती है और glacier का निर्मान जो है उस अक्सेत्र में भी होता है तो उस अक्सेत्र में जो glacier पाए जाते हैं उनको mountain या फि जो घाटी अक्से जो हिम नदी है उस नाम से जाना जाता है तापमान और इनका जो निर्मान होता है यदि इस विशेशता के आधार पर भी Glacier को देखा जाए तो जैसे हाँ कि यहां पर जो है वो बात हुई है कि ये जो Glacier होते हैं तापमान के आधार पर Continental Glacier होता है valley glacier होता है, pedmont glacier होता है, continental glacier क्योंकि ये higher latitudes में पाए जाते हैं, तो उसके जो तापमान होता है, वो काफी कम पाया जाता है, valley glacier जो है, ये tropical area में भी पाए जा सकते हैं, भूमद रेखी अक्षेतर में भी पाए जा सकते हैं, इनका तापमान जो है, लेकिन height ज्यादा होने की इनका तापमान जो है, वो पीडमॉंट glacier से ज्यादा होता है, लेकिन continental glacier से कम पाया जाता है, और अंत में आते हैं, पीडमॉंट glacier, यानि वो जो glacier जो परवतिये जो हिम नदिया है, वो परवतिये हिम नदिया, जब ढाल के साथ साथ परवाहित होती हुई, गती होती हुई, जब गिरी पदिये अक्सेतर में आकर इकटी हो जाती है, तो ऐसे जो glacier का निर्मान होता है, उस glacier को हम पीडमॉंट glacier या गिरी पदिये जो हिम नदिया है, इसके नाम से इसको जाना जाता है, और फिर यदि हम बात करें continental glacier की, तो इसके भी कई सारे भाग होते हैं, valley glacier के भी क कुछ भाग जो हैं, वो पाए जाते हैं, जैसे continental glacier में यदि हम बात करें, तो ice cap होती है, ice cap की यदि मैं बात करूं, तो बहुत लंबा चोड़ा जो अक्सेतर है, वो बरब से धका हुआ हो, तो उस ठिती में उसको ice cap कहा जाता है, और सामाने अवस्था में 50,000 square kilometer का जो अक्स seat भी कहते हैं, यानि 50,000 square kilometer से ज्यादा का अक्सेतर यदि snow covered है, तो continental glacier कहलाएगा, और highland glacier ये इन अक्सेतरों में परवतों के उपर पाए जाने वाले, जैसे Canada के अक्सेतर में बात करें, तो वहाँ पर परवती अक्सेतर में जो glacier पाए जाते हैं, उनको हम highland glacier कहते हैं, फिर हमने valley glacier या mountain glacier की बात करी, ये middle latitudes या lower latitudes के glacier होते हैं, लेकिन ये परवती अक्सेतर में पाए जाते हैं, जो उचाई वाले अक्सेतर हैं, वहाँ पर पाए जाते हैं, इनको हम valley glacier कहते हैं, ये alpine type, alpine के area में ज्यादा ऐसे glacier देखने को मिलते हैं, इसलिए इनको alpine glacier कहते हैं, सर्क glacier, सर्क glacier जो है, सर्क एक सथला करती होती है, जो हिम नदी के द्वारा बनाई जाती है, और इसका जब निर्मान इसके erosional feature में हम पढ़ेंगे, तो आपको समझ भी आएगा कि ये सर्क glacier जो है, क्या होते हैं, glacier tongue होती है, glacier का हिस्सा जो बहुत आगे तक निकल जाता है, वो उसकी जिवा की भाती दिखाई देता है, wall-sided glacier, यानि glacier जो है, वो दोनों तरफ से, जो है, wall-sided जो है, उसके बरफ के जो है, वो दिवारे बनी हुई है, और वहां से glacier पर वाइत हो रहा है, और transaction glacier, फिर Piedmont glacier में देखे दी बात करी जाए, तो foot glacier होता है, और self ice, या ice self के नाम से भी जो है, इस glacier को जाना जाता है, तो यह जो तापमान के आदार पर तीन जो classification थी दीन, जो category थी, continental, valley glacier और Piedmont glacier, इनकी भी कुछ सब category होती है, जिनके बारे में अभी जो है, हमने देखा, पड़ा है, और अब देखिए, ice sheet की यदि बात करी जाए, तो बहुत साधान सब्दों में इसको मैं cover करूँगा, ice sheet और ice cap जो है, वो दो चीजें होती है, और दोनों में जो अंतर होता है, वो अंतर केवल और केवल एरिया का होता है, यानि कितने अक्सेतर में जो है, वो बरफ उस अक्सेतर में उस continent के उपर पाई जाती है, यदि वो एरिया पचास स्क्वेर किलो मेटर से ज्यादा हो, तो वो ice sheet कहलाती है, और वो अक्सेतर काफी लंबा चोड़ा है, लेकिन उसकी जो अक्सेतर फल है, वो पचास जार स्क्वेर किलो मेटर से कम होता है, तो ऐसी अवस्था में उसको हम ice cap का नाम देते हैं, और जो central part होता है, ice cap का या फिर ice sheet का, उसको ice dome के नाम से जो है, वो जाना जाता है, वेट्वी के धरातल पर पाए जाने वाले ये सबसे बड़े जो है, वो glacier होते हैं, ice sheet और ice cap, फिर इसके बाद आकार में हम continental glacier की बात करें, तो ये बहुत extensive ice sheet होती है, और continent का काफी बड़ा हिसा ये cover करते हैं, अंटार्ट की बात करें, Greenland की बात करें, तो इस area में ये glacier पाए जाते हैं, अंटार्टिका की देखिये दी बात करी जाए, तो 400 meter के आसपास जो है, वो थिकने से बरफ की और 8 million जो square kilometer है, वो अक्सेतर जो है, वो बरफ से ढखा हुआ है, अंटार्टिका का Greenland की बात करी जाए, तो 1,30, हजार जो square kilometer का area है, उस पे ये बरफ का जो cover है, वो पाया जाता है, और इसकी जो उंचाई है, वो कुछ जगह पे जो है, या इसके मध्य बाग में जो है, लगबग 4500 meter, यानि जो ice dome का जो हिस्सा है, वहाँ पर 4500 meter के करीब जो है, इस बरफ ये बरफ पाई जाती है, mountain या valley glacier की बात करी जाए, तो ये वो glacier होते हैं, जो परवती अक्सेतरों में पाए जाते हैं, और सामाने तोर पर जो हिन की length की बात करी जाए, तो कुछ kilometer से लेके 2000 km तक जो है, वो लंबाई पाई गई है इन glaciers की, और snow line से उपर जो है, ये glacier पाए जाते हैं, पीड मॉंट glacier की बा जाते हैं, और इनके निर्मान का कारण होता है, जो valley glacier या mountain glacier है, वो जब गती सील होते होते होते, गती जो है, मू करते करते, जब उस foot hill के area में जाकर accumulate हो जाते हैं, तो वहाँ पर पीड मॉंट glacier का निर्मान जो है, होता है, अलास्का जैसे जो ठंडे अक्सेतर है, उन्हीं अक्सेतरों में इनका जो है, निर्मान देखने को मिलता है, और moment की देखिए इदी बात करी जाए, glacier की, तो तीन तरीके की इसकी गती होती है, इसकी moment देखने को मिलती है, एक sliding over bedrock, जो चटाने हैं, उन चटानों के ऊपर जो है, slide करते हुए ये बरफ जो है, वो मू कर सकती है, internal deformation से, यानि अपने अंदर की जो चीजें हैं, वहीं पर deform होते होते भी जो है, इसकी moment हो सकती है, और compression, extension, compression, extension, compression, extension, इस रूप में भी जो है, ये बरफ मू कर सकती है, यानि ये हमारा एक slope का area है, तो glacier slope के area के साथ slide करते वे भी आ सकता है, अपने अंदर जो है, ये बरफ तूटती रहती है, तो उसके प्रिणाम सवरूप भी गती हो सकती है, और ये फैलता है, और फिर सिकुड जाता है, इस फैलना और सिकुडन के प्रिणाम सवरूप भी जो glacier है, वो move करता है, गती सील हो सकता है, तो तीन तरीके की glacier में जो है, वो गती पाई जाती है, forward जो moment होती है, यानि glacier जब आगे बढ़ता है, तो उसको हम advancement of glacier के नाम से जानते हैं, और glacier जब पीछे हटने लगते हैं, यानि बरब पिघलने लग जाती है, वेस्टेज एरिया बढ़ जाता है, तो retreat of glacier जो है, वो कहलाता है, जब भी nourishment area में increase होता है, तो जो glacier है, वो advance करते हैं, और जब wastage area में increase होता है, तो glacier हमेशा जो है, वो retreat करते हैं, और glacier जब पिघलना शुरू हो जाते हैं, तो ऐसी अवस्ता में हम उस glacier को ablation of glacier के नाम से पुकारते हैं, यानि glacier का पिघलना ablation, पीछे हटना retreat, और उसका आगे बढ़ना advancement जो है, वो कह remove करने लग जाती है, गती seal हो जाती है, तो अपनी गती seal ता के दोरान, किस किस प्रकार से ये सथलाकरतियों का निर्मान कर सकती है, कैसे ये अपने साथ material को remove कर सकती है, उसके parent position से, उसमें एक बात करी जाए तो abrasion होता है, abrasion की बात करी जाए, तो जैसे sand paper होता है, ragmar की हम बात करते हैं, उसको आप दिवार के उपर गिशाते हैं, तो दिवार के उपर या किसी लोहे की pipe पे, जहां पर भी आप उस ragmar paper को, sand paper को जब आप move कराते हैं, तो वहाँ पर कुछ निसान पढ़ जाते हैं, लाइने पढ़ होती हैं, और इसके अलावा वो surface जो है smooth हो जाता है, ऐसा जो प्रिक्रिया होती है, जो glacier में गटित होती है, उसको हम नाम देते है, abrasion का, फिर plucking की बात करी जाए, देखे glacier है, glacier move कर रहा है, यानि ये बरफ जो है, वो गती सील है, और इसके रस्ते में अगर मानलो कुछ इस प्रकार से चटान आगी, तो इसकी जो force है, हालांकि इसकी गती बहुत कम है, लेकिन इसका mass जो है, वो इतना अधिक है, कि इसकी जो velocity होती है, वो बढ़ जाती है, और उस velocity के प्रिणाम सवरूप, ये इस चटान को अपने साथ उखाड के जो है, वो ले जाती है, और ऐसी जो प्रिकिरिया होती है, उस प्रिकिरिया को, उस process को हम plucking के नाम से जानते हैं, जैसे फूल तोड़ लेते हैं, आप पारक से, ऐसे ही चटाने जो है, उनको glacier उखाड देता है, तो उसको हम plucking कहते हैं, और फिर तीसरा policing भी आती है, smoothing होती है rocks की, rocks को ये smooth भी कर देता है, तीन तरीके से देखिए, यहां पर अब मैं अधी बात करूँ, सतला करतियों का निर्मान होता है glacier में, पहले सतला करतिया बरफ के उपर ही निर्मित होती हैं, यानि वो जो बरफ है, उस बरफ की अपनी कुछ ऐसी characteristics होती है, कि कुछ सतला करतियों का निर्मान over the ice होता है, फ परफ जो है, एरोजनल एक्टिविटी करते वे कुछ सतला करतियों का निर्मान करती है, और वो जो material अपने साथ लेके गई थी, जब glacier का ablation हो जाता है, तो वहां पर वो material deposit करती है, और तीसरी तरह की सतला करतियों का निर्मान करती है, यानि landforms that develops on glacier, they are developed over the ice, they are developed due to the erosional activity of glacier, they are developed due to the depositional activity of glacier, तो पहले over the ice की देखिए, यदि हम बात करें, देखिए इस diagram पे यदि आप जो है, फोकस करें और समझें, तो ये glacier जो है, वो move कर रहा है, down the slope, लेकिन ये जो बरफ है, इस पूरी घाटी में, आप इस wall के साथ देखें, इस wall के साथ देखें, तो ये बरफ और जब इस अक्षेत्र में move करेगी, तो ये wall जो है, वो friction करती है, वो घरसन पैदा करती है, और घरसन पैदा करने के प्रिनाम सवरूप होगा क्या, बरफ की जो गती है, वो इन margins के उपर, किनारों के उपर कम होती है, और केंद्रभाग में अधिक होती है, दूसरा, जो bottom ह है, उस bottom पे भी जो चटाने हैं, वो friction करती है, वो घरसन पैदा करती है, और बरफ की जो गती होती है, वो उसकी bottom के उपर कम, और top एरिया में ज्यादा, किनारों पे कम, और center एरिया में ज्यादा होती है, और इस चीज़ का प्रिनाम क्या होता है, इस चीज़ का प्रिनाम हो होता है क्रिवैसीज दरारें पैदा हो जाती है बरप में बड़े-बड़े दरार जो है वो आ जाती है और इन दरारों को हम नाम देते हैं क्रिवैसीज का और ये क्रिवैसीज जो है यदि margins पे पाई जाती हैं तो marginal crevices कहलाती हैं और यदि bottom के friction की वज़े से develop होती है तो ये transverse जो है वो crevices कहलाती हैं और कभी-कभी जो है यदि इन crevices में fresh snow भर जाती है और the mountainiers हैं वो उस area से गुजरते हैं तो उनकी मिर्थ्यू का कारण भी जो है ये बन जाती है देखिए यहाँ पर ये अगर मैं valley लेके चलूँ और ये glacier है तो जो दरारे यहाँ पर विक्सित होती हैं ये हमारी marginal crevices कहलाती हैं bottom frict कर रही है लेकिन उपर की गरबरफ जो है वो गती सील है प्रिनाम सवरूप glacier beach से टूटना शुरू हो जाता है और ये जो crevices होती है इनको हम transverse crevices के नाम से जानते हैं यहाँ पर देखिए दि आप देखें तो ये वाला जो हिस्सा है ये crevices की development है ये crevices है और अब मान लीजिये जो बात अभी आई थी कि snowfall अगर जो है वो recently हुआ है तो fresh snow जैसा कि हम जानते है fluffy होती है बहुत मुलायम होती है और वो इस area में जो भर जाती है तो ये पूरा area उपर से cover हो जाता है और बहुत बार जो प्रवतार हो ही होते हैं mountaineers होते हैं उनकी मौत का कारण जो है ये क्रिवासिस बन जाते हैं पाए जाते हैं दूसरी सतलाकिर्थी की यदी बात करी जाए तो ये पूरे अक्षेतर में बरफ थी लेकिन ये वाला जो हिस्सा था बरफ का ये हिवाला हिस्सा गुरुतु आकरसंड के प्रभाव में ग्रेविटी के influence में गती सील हो गया लेकिन उपर का जो हिस्सा था वो अपनी जगे सिथिर रहा और ऐसे गती सील बरफ के हिस्से और सिथिर बरफ के हिस्से के बीच में जो gap create होता है इस gap को हम नाम देते हैं ब्रग स्रुन का dust well glacier जो गती सील है वो glacier मू करते करते जिस एरिया से गुजरता है यदि उस एरिया में अब मान लीजिए जो glacier है वो glacier एक एरिया से गुजर रहा है यहां से और यहां पर यह वाल है और इस एरिया में कुछ जो weathering activity है उत्परवती अक्षेत्रों में उपरी भाग में हो रही है और उसके प्रिणाम सवरूप को यह टुकडा जो है चटान का टूटके इस glacier पे गिर जाता है जैसे ही वो insulation सूर्य निकलता है उस insulation को receive करता है और यह गरम होने लग जाता है इसके गरम होने के कारण इसका तापमान बढ़ता है और बढ़ते वे तापमान के प्रिणाम सवरूप बरफ जो है वो इसके साथ के हिसे में पिगलना सुरूप हो जाती है और धीरे धीरे एक दो cylindrical hole जो है वो create हो जाता है और ऐसे दो cylindrical hole create होते है इनको हम dust well के नाम से जानते हैं और फिर मॉलिन्स की बात करी जाए यही जो dust well develop हुए थे यदि ये जो dust well है ये dust well जो subglacial stream है यानि glacier के अंदर भी जो है एक पानी की धारा कई बार बहते हुए पाई जाती है यदि ये जो dust well है ये dust well इस subglacial stream के साथ जुड़ा हुआ है इस वा इन के नाम से जो है वो जाना जाता है और सिरेक्स की बात करी जाए ये बरफ के टुकड़े हैं और इन बर्ये बरफ के टुकड़े वो जो गती में अंतर था glacier की किनारों के उपर और किनारों के साथ-साथ जो उसके bottom area में उसकी वज़े से ये कुछ इस प्रकार से जो है वो बरफ तूट जाती है glacier में और ऐसे तूटे वे इन बरफ के टुकड़ों को हम नाम देते हैं सिरेक्स का फिर glacier table एक बहुत बड़ा पत्थर जो है रोकफाल के रूप में या फिर जो frost action होता है frost setting होती है उसकी वज़े से यदि किनारों से तूटके अब ये जो valley में glacier जो है वो मूग कर रहा है लेकिन ये जो peak area है इस peak area से तूटके कोई एक पत्थर का टुकड़ा glacier पे गिर जाता है और glacier के साथ वो गतिसील होते होते मूग करते करते ablation जहाँ glacier का है वहाँ पहुंच जाता है और जहाँ पर glacier पिगल रहा है लेकिन city क्या होती है कि ये जो चटान का टुकड़ा है ये इतना बड़ा है कि जो सूरिय की किरने आ रही है ये उन सूरिय की किरनों को नीचे नहीं पहुंचने देता और इसके नीचे की जो बरफ है वो बरफ जमी हुई अवस्था में रहती है और उस अवस्था के प्रिनाम सवरूप ये जो चटान का टुकड़ा है ये एक मेज की भाती दिखाई देता है और ऐसी आकरती को हम glacier table के नाम से जानते हैं तो ये कुछ सतलाकरतियां थी जो सतलाकरतियां glacier के अंतरगत ही यानि उस बरफ के ऊपर ही निर्मित होती है फिर यदि हम erosion की बात करें erosion यानि abrasion और plucking activity जो glacier के द्वारा करी जाती है उसके कारण भी कुछ सतलाकरतियों का निर्मान होता है और सबसे पहली जो सतलाकरति की हम बात करेंगे सर्क सर्क की देखिए यदि बात करी जाए जो सर्क glacier की बात थी यहां पर आप उसको समझिएगा एक लेंड फॉर्म होती है जो माउंटेन एरिया में फ्रोस्ट एक्सन की वज़े से या निवेशन की वज़े से डवलप हो जाती है यानि वैदरिंग के प्रभाव में आके जो चक्टाने हैं उन चक्टानों में दरार आ जाती है उन दरारों में जो पानी है वो भर जाता है बरफ तापमान गिरता है वो पानी जमता है उसकी 10% volume increase होती है और वो दरारे धिरे धिरे बड़ी होती है उस एरिया से glacier move करता है और move करतावा glacier उन दरारों के पास जब पहुँचता है तो वो उस चक्टान को अपने साथ करने के प्रिणाम सवरूप एक amphitheater आकार की जो कुर्शी होती है उस amphitheater की जो कुर्शिया होती है उस कुर्शी के आकरती के समान एक सतलाकरती जो है निर्मित हो जाती है और ऐसी निर्मित सतलाकरती को हम सर्क के नाम से जानते हैं इसका एक हिस्सा खुला होता है और तीन हि इस यहें जो क्लोज हैं और ये वाला हिस्टा जो यह सका open है और अगर देखर देखेंगे एक चेयर होती है एक rest Chamteenth जो होती है उस rest chain की भाती आराम कुर्षी की भाती जो है इसका सवरूप पाया जाता है और एशी सतला कृति को हम सर्क का नाम को सर्क की ये दूसरे डाइग्राम में भी जो है आप देख सकते हैं और इस डाइग्राम में भी आपको वो चीज जो है सपस्ट दिखाई दे रही है ये जो सर्क होता है इस सर्क की development को लेके तीन थियोरी जो है वो दी गई है एक थियोरी गारवूड ने जो है प्रपोज करी एक थियो ये कहते हैं कि जो frost action है यानि वो पाले का जो जमना है जो frost setting जिनकी वज़े से होती है वेदरिंग में अपक्से में हमने पढ़ा था उसकी वज़े से जो है एक depression create हो जाता है और जब interglacial period होते हैं जिस period में glacier नहीं exist करते तो इस दरार में वो पानी जो है जो glacier पिगलने की व weathering और water erosion के प्रिणाम सवरूप उस area में soil creeping हो जाती है और उस soil creeping के प्रिणाम सवरूप जो है एक उस arm chair की भाती उस rest chair की भाती एक सथला करती बन जाती है और बाद में जब glacier period आता है तो उस area में बरफ जो है वो ढबर जाती है और वहाँ पर जो है सर्क का निर्मान जो है य इसके जो प्रपोजर थे वो जॉन्सन थे जॉन्सन का कहना है कि जो mechanical disintegration है ब्रक्सरंड की अमने उपर बात करी थी कि एक stable ice का area था एक moving ice का area था उसके बीच में एक gap create हो गया इस gap की rocks जो है exposed हो गी exposed rocks के उपर जो है weathering activity हुई और उसके प्रिणाम सवरूप यहाँ पर जो है एक depression create हो गया और यह depression जो है वो धीरे धीरे जो जो इस ब्रक्सरंड का size यानि यह moving ice जो है आगे बढ़ती रहेगी इसका size बढ़ता है और यह बढ़ते हुए size में धीरे धीरे यहाँ पर जो है एक कोरी जैसा इसको जो है कोरी के नाम से भी जाना जाता है सर्क को उसकी development होत होता है थोटा सा गड़ा होता है बाद में जो बरफ है glacial erosion है उसके प्रिणाम सोरूप इसका आकार बढ़ता चला जाता है और इसके आकार बढ़ने के साथ साथ इसकी जो back wall होती है वो back wall जो है वो recede करने लग जाती है और उसकी recession के प्रिणाम सोरूप जो है सर्क की कुछ इस प्रकार से जो है वो development होती है, यानि यह जो back wall है, यह back wall recede करती रहेगी, और धीरे धीरे जो है, एक पूरा का पूरा जो सर्क है, उसकी development इस area में हमें देखने को मिलती है, यह team theory है, जो सर्क को explain करती है development को, और इस सर्क के area में जो glacier पाया जाता है, उसी glacier को सर्क glacier के नाम से भी जाना जाता है, फिर यह जो सर्क develop हुआ था, इसका जो bottom part था, वो bottom part थोड़ा सा गहरा हो जाए, और glacier इस area से retreat कर जाए, और glacier के retreat करने के बाद बरफ जो पिगलेगी, उस पिगलने, बरफ के पिगलने की वज़े से जो पानी बना था, वो पानी जब उस bottom के depression पर इकठा हो जाता है, तो वो एक जील का निर्मान करता है, और ऐसी जील को हम तार्न के नाम से जानते हैं, यह basically जो सर्क होता है, उसका bottom part होता है, और उस bottom part पे glacier पिगलने की वज़े से जो जील निर्मित होती है, उसको टार्न का नाम दिया जाता है, फिर यदि हम हौन की बात करें, हौन के संदर में देखिए, आप ऐसे समझें कुछ इसको, एक सर्क जो है इस एरिया में डेवलप हो रहा है, एक सर्क इस एरिया में डेवलप हो रहा है, एक पीछे वाले एरिया में, एक इस वाले एरिया में, यानि एक जो परवत की चोटी है, उसके चारों तरफ सर्क की डेवलपमेंट होना सुरू हो जाए, तो प्रिनाम क्या होता है, कि यह जो back wall है, हर एक सर्क की यह retreat करना सुरू करती है, पीछे हटती है, और पीछे हटने के कारण वो जो चोटी थी, वो चोटी एक नुकिली चोटी के रूप में परिवर्तित हो जाती है, और ऐसी नुकिली चोटी एक सिंग की भाती दिखाई देती है, और ऐसी जो सथलाकिर्ती निर्मित होती है उस सथलाकिर्ती को हम हौन के नाम से जानते हैं और ये जो हौन से अगर एक साथ एक रिज के उपर एक रिज है और उस रिज पे दोनों तरफ सर्क डेवलप हो रहे हैं और इनके प्रिणाम सवरू बीच का जो एरिया है उस पे कई स सारे होन जो है एक साथ डेवलब हो जाते हैं कुछ इस प्रकार से यह बाद में जो है वो हमें दिखाई देता है जैसे आप यहां पर भी देखेंगे तो यह एक कंगी की भाती जो है वो प्रतीत होती है कॉम रिज इसको कहा जाता है और ऐसी ही कॉम रिज को हम जो है इरेट के नाम से भी पुकारते हैं यानि कई सारे जो हौन से जब वो एक सिरीज में डेवलफ हो जए एक रिज के उपर तो ऐसी रिज को हम Combridge या फिर उसको हम Arrate के नाम से पुकारते हैं और Call की फिर देखिए दी बात करें तो एक परवत है उस परवत के इधर भी सर्क डेवलप हो रहा है इधर भी Backwall लगातार दोनों की जो है वो Retreat कर रही है और अंत में एक स्थिती जो जम्मुकस्मीर का जो अंतिम छोड है जिसको इंदराकॉल के नाम से जानाजाता है वो यही सकला करती है फिर यूशेप वैली की देखिए बात करी जाए वीशेप वैली यानि वी की आकरती में जो है वो नदी बनाती है लäकिन नदी का पानी हम जानते हैं कि वो deep erosion करती है लेकिन glacier की जो ice है वो एक बड़े लंबे चोड़े area में एक साथ move करती है और उसकी moment के प्रिणाम सवरूप ये जो हिस्सा होता है ये जो हिस्सा है ये काफी चोड़ा हो जाता है नीचे वाला और इसकी जो आकरती है वो कुछ इस प्रकार की हो जात है इस वैली को आप देखें इस वैली को आप देखें तो यह जो यूशेप में डवलप होती है इनको हम यूशेप वैली के नाम से पुकारते हैं और फिर यदि बात करी जाए कि एक जो है वो glacier है उस glacier की कुछ tributary glacier से लेकिन जो main जो glacier है और जो tributary glacier है दोनों की उचाई में अंतर होता है कारण क्या होता है main glacier में जो ice mass है वो ज्यादा होता है ज्यादा आइस मास के कारण जो डीप इरोजन है प्लकिंग एक्टिविटी से वो ज्यादा हो जाता है और प्रिणाम सवरूप ये घाटी गहरी हो जाती है लेकिन ट्रिब्यूटरी ग्लेशियर में बरफ की मातरा कम होती है और यहाँ पर जो डीप इरोजन का जो प्रिट होता है कि जैसे यह हवा में लटका हुआ है तो इस प्रकार की जो घाटियां होती है उनको हम हैंगिंग वैली का नाम देते हैं और बाद में यदि ग्लेशियर यहां से रिट्रीट कर जाए तो इसी एरिया में हैंगिंग वाटरफॉल की भी जो है वो डेवलपमें यानि एक स्नो कवर्ड एरिया में एक अन्स्नो कवर्ड जो है अनकवर्ड जो रोक पाइजाती है उस रोक को हम नूना टक के नाम से जानते है इस के संदर में उनदी में बात करूँ हमारे glacier की कुछ moment इस प्रकार से है और इस moment के दोरान इसके रस्ते में जो है एक पहाड़ी आ जाती है और ये glacier जब इस पहाड़ी पे चड़ते हुए इसका जो आगे वाला हिसा है उस हिसे को smooth रखता है लेकिन जब ये glacier जब down slope move करता है तो यहाँ पर plucking activity की वज़े से यहाँ पर undulation create कर देता है और प्रिनाम सोरूप कुछ इस प्रकार की जो है एक सतला करती का निर्मान होता है और इस सतला करती को हम रोसी मोटेन के नाम से जानते हैं और हिंदी में इसको जो नॉर्मली जो है वो बेड़ पीट सेल कहा जाता है कि ऐसा लगता है कि बेड़ जो है वो बेठी हुई है और उसकी पीठ दिखाई दे रही है जो बहुत ज़्यादा तरक संगत तो नहीं है लेकिन इसको जो सही नाम है जो रियल नोमेनक्लेचर है वो रोसी मोटेन है यानि बरफ की दिखा में स्मूथ स्लोप और बरफ जहां से डाउन मूग करती है लीवाड साइड में अगर अंडूलेटिंग स्लोप पाया जाता है तो रोसी मोटेन और इसी के विप्रीत जो है यदि हम कुछ इसी रोक की बात करें और यह आइस मूग करती है तो जहां पर आइस जो है अपवाड इसमें क्लाइम करती है यदि उस एरिया में पलकिंग एक्टिविटी हो जाए और आगे उतरती हुई आइस जो है स्मूथ एक कर्व को क्रियेट करते हुए मूग करें तो कुछ समय के बाद सतला करती जो है वो इस प्रकार की निर्मित हो जाती है यानि एक तरफ तो क्रेग है और दूसरी तरफ की जो पहाड़ी थी जो लीवर्ड साइड में उस वो एक एक्स्टेंशन जो है टेल की भाती दिखाई देता है तो ऐसी सतला करती को हम क्रेग एंड टेल के नाम से जानते हैं यहां पर देखिए आप देखें तो यह रोशे मोटेन का एक्जामपल है यह ग्लेशियर की डारेक्शन है और इस ग्लेशियर की डारेक्शन में फिर यह क देवलप होती है फिर ग्लेशियल स्टेरवेज जो रैपिड्स की डेवलपमेंट नदी के द्वारा करी जाती है सिप्रिकाएं लेकिन यह जो सिप्रिकाएं होती है जब ग्लेशियर इनका निर्मान करता है तो इनका आकार बहुत बड़ा होता है और इसलिए इनको जैंट इसको हिंदी में जो है वो डेट के का नाम दिया जाता है यानि एक बहुत बड़ी आकरती का जो दानव होता है तो उसी तरह की बहुत बड़ी-बड़ी स्टेर्स डवलप होती है इनी स्टेर्स को जो है वो हम नाम देते हैं ग्लेशियल स्टेरवेज का और इनी को साइकलो रिटीट करने के बाद पानी भरके जील निर्मित हो जाती है ऐसी निर्मित जील को हम पैटनोस्टर लेक का नाम देते हैं और फियोड की और इससे पहले देखिए फियोड से पहले यदि हम कुछ ऐसे समझें कि डिप्रेंशियल इरोजन है यानि कुछ यह हाड रोख है सौफ इतनी बड़ी बड़ी जो है यह स्टेरवेज डवलप होती है इनको साइकलोपियन स्टेरवेज या ग्लेसियर स्टेरवेज कहा जाता है और यह जो क्लिफ का एरिया है इस क्लिफ के एरिया में यहाँ पे जो है एक डिप्रेशन क्रियेट हो जाए और वो डिप्रेशन भरने की वज़े से जो जील निर्मित होती है उस जील को हम पेट्रोंस्टर लेक का नाम देते हैं फ्योड की बात करी जाये तो यह ग्लेशियर की वो घाटी होती है जो वर्तमान समय में समुद्र के अंदर जो है वो पाई जाती है यह बिलो दा सी लेवल पाई जाती है ऐसी गाटियां जो है नार्वे और स्वीडन के जो कॉस्ट है वहां पर बहुत सारी पाई जाती है इनको फ्योड का नाम दिया जाता है ग्लेशियर लेक यह हमारी उंगलियों की भाती आकार की यह जील जो है वो इरोजनल एक्टिविटी के द्वारा ग्लेशियर क्रियेट करता है तो उनको ग्लेशियर लेक कहते हैं ग्रेट लेक्स ओफ यूएस यह जो है वो ग्लेशियर लेक का एक एक्जामपल है यह जो है यह स्टेर्स देखिए आप देखें तो इनी स्टेर्स को हम साइकलोपियन स्टेर या ग्लेशियर टीड जो स्टेर वेज है उसका नाम देते और ये जो क्लिफ का एरिया है इस एरिया में कुछ इस प्रकार से जो है ये जील निर्मित हो जाती है ये हमारी पैटनोस्टर लेक जो है कहलाती है और ये फिर ये जो है बात करी जाया है जैसे हमारी फिंगर होती है उस फिंगर की सेफ की जो जीले होती है इन जीलों को हम ना Glaciated Lakes का, इसके अलावा भी Iceberg ये वो बरप का एक टुकडा होता है, बहुत बड़ा बरप का टुकडा, जो यदि Glacier जो है, वो Continental एरिया में पाए जाएं, और Continental Glacier की जो Reach है, यदि उनकी जो Reach है, वो समूदर तक होती है, तो समूदर का पाणी जो फ्लोट करता है, और Glacier जो है, वो Forward करते करते, अब ये कुछ इस प्रकार से हम मानके चलें, कि यहाँ पर समूदर है, तो Glacier मू करते करते, जब इस एरिया में आ जाता है, तो यहाँ पर जो Layers की जो Moment है, जो Trubulence है, उसकी वज़े से ये बरप का एक टुकडा जो है, वो तूटके अलग हो जाता है, कुछ इस प्रकार से, और ऐसे तहरते वे बरप के टुकडों को हम Iceberg के नाम से जो है, वो पुकारते हैं, और इनका लगबग जो है, दस में से यदि बात करे जाए, तो 9 हिसा जो है, वो पानी के अंदर डूबा होता है, और Titanic जो जहाज था, उसको तोड़ने के पीछे पी जो है, कुछ ऐसे ही Iceberg का जो है, एक रोल था, इसके अलावा बात करी जाए, तो Glacier में कई बार जो है, एक Stream भी डवलप हो जाती, यानि Glacier का जो उपरी भाग होता है, इस उपरी भाग में एक नदी विक्सित हो जाती, यानि दिन के समय जो तापमान बढ़ता है, तो पिगले हुए हिस्से में जो पानी बनता है, वो गतिसील हो जाता है, और ऐसी गतिसील स्ट्रीम को हम सूपरा Glacier स्ट्रीम का नाम देते हैं, एक ऐसी ही अवस्था जो है, वो Glacier के नीचे वाले एरिया में भी क्रियेट हो सकती है, यानि कुछ ये Glacier है, पूरा का पूरा लेकिन इसका जो ये नीचे वाला हिस्सा है, इस नीचे वाले हिस्से में बरफ जो है, वो पिगल गई है, और इस पिगली हुई बरफ में पानी जो है, वो मू करता है, और ऐसे मू करते वे पानी को हम सब Glacier स्ट्रीम का नाम देते हैं, और यही पानी जो है, वो मू कर रह इनके साथ जो पानी जो है वो आता है उस पानी के साथ जो सेडिमेंट होता है यही सेडिमेंट का डिपोजिशन बाद में जो है एसकर की डिवलोपमेंट भी करता है और गलेशियल जब किसी एरिया के उपर से मूग करता है तो उसकी मोमेंट के बदोलत जैसे हमने सेंड कहते हैं और इसके अलावा यह जो glacier है यह glacier में जब केवल और केवल बरफ होती है तो ऐसी अवस्ता में यह polishing करते हैं लेकिन इसकी bottom में यह जो चोटे चोटे बरफ जो चटानों के टुकने हैं वो भी glacier का हिसा बन जाते हैं तो यह मुँ करता हुआ glacier चटानों के उपर कुछ ऐसे stirrations जो है वो create कर देता है जिसके बारे में वेगनर ने बात करी थी कि नटाल अफरीका के एरिया में stirration ब्राजिल के पठार में दखन भारत के पठार पे जो है वो stirration मिलते हैं और यह stirration जो है वो glacier ही develop कर सकता है तो वो जो चटा generation के नाम से जो है उकारते हैं तो यह कुछ सथला करती हैं जो glacier की या हिम नदी की जो अपरदन कारिये हैं उनके प्रिनाम सवरूप विक्षित होती है इसकी depositional landforms की देखिये बात करी जाए तो glacier अपने साथ जब glacier move होता है तो उस दोरान कुछ भी जो है वो deposition नहीं होता है depositional activity यदि होती है तो वो depositional activity तब होती है जब glacier की बरब पिघल जाती है और उस बरब के साथ जो sediment था वो उस एरिया में deposit हो जाता है और glacier के द्वारा deposit किये गया जो material होता है उस material को हम moraine के नाम से जो है वो जानते हैं और इस material की बात करी जाए तो यह बहुत ही unstatisfied material होता है इ वो सामिल होते हैं और यही moraine का जो deposition है वो कई सारी सतलाकरतियों का निर्मान करता है इसमें यदिम हम बात करें तो इसको drift के नाम से भी जाना जाता है और unstatisfied जो drift का deposition होता है उसको हम till कहते हैं यानि glacier की जो बरब थी उसकी वज़े से उसके साथ जो stream जो उसके साथ जो material था वो material जब यूँका यूँ deposit हो गया तो unstatisfied होता है और ऐसे unstatisfied material को हम till कहते हैं moraine भी उसको कहा जाता है और उसका जो deposition होता है वो कुछ सतलाकरतियों को निर्मित करता है लेकिन यही material जो है जो glacial stream होती है उन stream के द्वारा stratify भी कर दिया जाता है और कुछ अन्य सतलाकरति जो निर्मित होती है उनमें जो है यह material stratified रूप में भी पाया जाता है क्योंकि पानी जो है वो सीविंग का काम करता है stratify कर देता material को तो दो तरीके से जो है और डिपोजिशनल लेंड फॉर्म डवलप होती है एक unstatisfied material के deposition से और एक stratification से stratified material के deposition से जो सतलाकरतिया बंदती हैं उन सतलाकरतियों को हम glacial fluvial landforms के नाम से जानते हैं लेकिन unstatisfied material के deposition से जो सतलाकरतिया निर्मित होती है उन सतलाकरतियों को हम glacial deposition landform कहते हैं यह till है जो दिखाई गई है और इसमें देखिए यदि आप देखें तो यह बहुत unconsolidated material है इसमें यह इतने बड़े बड़े पत्थर भी है और यह रेत भी आपको जो है दिखाई दे रहा है कुछ pebbles भी हैं cobbles भी आपको दिखाई दे रहे हैं तो यह unstatisfied material जिसको हम till कहते हैं यह unstatisfied material जो है यदि उस glacier के किनारों के उपर यानि इस area में marginal area में यदि deposit होता है तो इसको हम lateral moraine का नाम देते हैं किनारों के उपर deposit पाया जाता है और जैसा हमने बात करी थी कि glacier जो है वो एक इस valley से आ रहा है एक इस valley से और यह दोनो glacier जो है जब इस area मे मिलते हैं तो इसके साथ आया material और इसके साथ आया material इन दोनों के मद्य भाग में deposit हो जाता है और इस मद्य भाग में जो deposited जो moraine पाई जाती है उसको हम medial moraine के नाम से जानते हैं और glacier जहां पर पिगल जाता है यानि यहां तक बरफ है और इस area में यह glacier है और यहां पर यह glacier पिगला था तो जहां पर glacier पिगलता है वहीं पर अपना सारा material deposit कर देता है और ये end point होता है glacier का तो इसलिए इसको terminal या फिर end moraine के नाम से जाना जाता है और ground moraine की यदि बात करें तो glacier जो है glacier की bottom के उपर भी जो material है जब glacier melt करता है तो वो material यूंका यूं भी जो है उसकी bottom पर deposit हो जाता है और ऐसी bottom पर deposited material को हम ground moraine के नाम से जाना जाता है यानि चार तरीके से moraine जो है वो deposit होता है पहला किनारों पर marginal moraine या lateral moraine, दूसरा मध्य भाग में medial moraine, तीसरा end part पर end moraine या terminal moraine और चोथा उसके surface के उपर ground moraine के नाम से जाना जाता है और इस diagram में आप जो है lateral moraine है, ये जो है वो medial moraine है और यहां पर जो है terminal या end moraine है और इसके surface के उपर जो बनेगा वो हमारा बनेगा ground moraine, फिर ये जो material था जो glacier ने deposit किया था यदि इस material का जो deposition है वो एक जगे पे ज्यादा हो जाए एक दम से बहुत अधिक हो जाए और उसकी जो आकरती है वो एक उल्टी नोका की भाती हो जाए और ऐसे उल्टी नोका हैं जो है एक साथ बहुत सारी develop हो जाए तो ऐसा भी परतीत होता है कि उस area में मान लीजिए कि जो अंडे हैं वो आदे आदे मिट्टी में दबे हुए हैं और half cut egg cut जो topography है half cut egg topography के नाम से भी इसको जाना जाता है और ऐसी अवस्ता में वो जो inverted जो बोर्ट की shape में ये material deposit होता है या half cut egg की shape में deposit होता है उसको हम drumlin के नाम से जानते हैं और ऐसे drumlin जो है वो एक area में कई सारे विच्छित हो जाते हैं तो उसको basket of egg topography भी कहते हैं और कई सारे ये drumlin से दी एक group में deposit हो जाते हैं तो उसको हम drumlin field कह केते हैं यानि जो drumlin है वो तो deposit होते ही होते हैं यानि एक यहां है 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 तो यह जो कहलाएगा यह basket of egg topography कहलाएगी लेकिन कुछ इस तरीके से इनका concentration एक group में यह पाया जाता है तो इसको हम drumlin field के नाम से जानते हैं इस area में देख गुझेंगे तो यह उल्टी नौका की भाती आकरती जो है वो डिस्क डी पॉजिशन की वजहे से क्रियेवए है और इसी डी पॉजिशन को इसी आकरती को इसी लेंड फॉर्म को हम द्रमलिन के नाम से जानते हैं यह क्योंकि यह group में है तो इसको ड्रमलिन फ्यimes कहा गया है औ और सेक्डों किलोग्राम का वजन जो है वो इनमें हो सकता है और ऐसे जो बॉल्डर जो गलेशियर के साथ मूँ करते विए आ जाते हैं गलेशियर पिगलता है डिपोजित हो जाते हैं तो इनको हम Eratix का नाम देते हैं और यह Eratix जो है अगर Unbalanced होते हैं तो इनको हम पर्च क नाम से भी जो है वो पुकारते हैं और यह जो boulder होता है इसका जो rock structure है वो surrounding area के rock structure से completely different होता है जिस area में यह deposited पाया जाता है फिर stratified deposition की यानि glacier fluvial material अब जो material का जो deposition होता है वो glacier stream करती है और stream जैसा कि paning हम जानते हैं यह सीविंग का काम करता है यानि material को stratified कर देता है बड़े बड़े पत्थर अलग उससे छोटे अलग उससे छोटे अलग और मिटी को ये अलग कर देता है तो उसकी वज़े से इन सतलाकरतियों का निर्मान जो है वो पाया जाता है और इसमें पहले यदि हम बात करें यानि जो glacier मूँ कर रहा था तो उसके bottom के उपर एक depression create हो गया उस depression में बरफ जमा हो गई glacier retreat कर गया और ये बरफ जब बाद में पिगली तो इसके पिगलने की वज़े से ये कई सारी lakes जो है वो develop हो जाती है और ऐसी lakes को हम cattle lakes के नाम से जो है पुकारते हैं और वो जो sub-glacial stream की देखिए बात करी थी तो वो sub-glacial stream यानि ये पूरा glacier था इसके मध्यबाद में वो stream थी उस stream में जो material था वो material deposit हो गया और वो deposit क्योंकि ये stream rarely जो है वो glacier को पार करती है ये glacier के अंदर ही जो है capture हो जाती है यानि इस area तक ये stream थी तो इसके साथ जो material था वो सारा material यहाँ deposit हो जाता है और एक ridge shape में ये material deposit होता है ऐसा ridge shape में जो deposited material है उसको हम askar के नाम से जानते हैं और फिर यदि came की बात करी जाए तो ये जो stratified material है यदि इस material का एक बहुत बड़ा धेर जो है वो इकठा हो जाए came कहलाता है और यही material दी unstatisfied होता है तो इसको हम कहते हैं drum link और stratified material अगर deposit होता है तो वो came कहलाता है और फिर यदि मैं बात करूं last में तो out wash plane out wash plane की यदि बात करी जाए तो देखिए इस area में glacier melt हुआ और यहाँ पर जो material था अब glacier जो lakes है GLOF की भी बात करी जाए glacier lake outburst जो flood होती है उसके साथ भी बहुत सारा material जो है वो एक साथ आता है और वो material जो है एक लंबे चोड़े अक्सेतर में deposit हो जाता है और उस अक्सेतर में जो depression है उनको फिल कर देता है एक plane की development होती है और यह out washing का result होता है इसलिए इनको out wash plane कहते हैं और ऐसे ही जो plane है जो कस्मीर के area में develop होते हैं उनको हम मर्ग के नाम से भी पुकारते हैं गुलमर्ग का या नाम आपने सुना होगा तो वो गुलमर्ग भी जो है कुछ इसी प्रकार की एक सतला करती है जो एक out wash plane है और glacier में हमारा discussion है वो यहीं तक है और उमीद है कि Glacial का जो process है उसकी जो erosional depositional activities है और उसके द्वारा जो निर्मित सतला करती हैं ये बहुत हद तक आप जो है वो comment section में सवाल हमारे से पूछ सकते है कुछ साथी जो है वो मुझे ऐसा परतीत हो रहा है कि वो last में जब हम appeal करते हैं उनसे subscribe करने की वो already subscribe है और वो उस button को दबा देते हैं और unsubscribe हो जाते हैं तो उन साथियों से मेरा निवेदन है यदि आपने एक बार subscribe का button दबाया है तो आप दोबारा ना दबाएं और जिनोंने अभी तक नहीं दबाया है वो उस button को जरूर दबाएं और हमारे साथ जुड़े रहें बहुत बहुत धन्यवाद आपका thank you very much